हलो फ्रेंड स्वागत है आपका हमारे न्यू योट्यूब वीडियो में आज का ये वीडियो है डिल मशीन के बारे में जो हमने अमजन से ओर्डर किया ये है ब्लाक अंडिकर कंपनी का 550 वार्ट डिल मशीन ये केट सेट है DIY सेट चले आज हम आपको इसके बारे में दिखाते हैं और इसकी अन्बॉक्सिंग भी करेंगे तो चलिए सुरू करते हैं ये है ब्लाक अंडिकर का 550 वार्ट 13 mm हमर डिल सेट DIY सेट इसकी जो MRP है वो है 4999 जो की हमें Amazon पे 3300 के आसपास की आई ये September 2020 की manufacturing है इसके साथ हमें मिलता है एक पाइलर, एक हामर, एक नाइफ, एक मैगनेटिक स्क्रू ड्राइवर, एक रेंच, मेसेनरी डिल बिट्स 5, उड डिल बिट्स 4, मेटल डिल बिट्स 5, मेगनेटिक बिट होल्डर 1 और 10 बिट्स मिलते हैं जो की आप अपने स्क्रू ड्राइवर में फिट्स कर सकते हैं और कुछ स्क्रू आते हैं इसके जो ये है जा रहा हूं ये ब्लैक इंडेकर हमर डिल सेट की ये इसका उतर करता है इसको साइड में रखते हैं और के साथ में हमें कमपनी क्या क्या प्रवाइड करती है ये है ये है ये है इसकी इंस्ट्रक्सिंस बुक इस दाम साइड में रखता है और ये है इसकी वारेंटी कार्ड तो इसके साथ आता है एक डिल मसीन सेट ब्लाक इंडेकर का आप इसके मॉडल नंबर को मैच कर सकते हैं इसके पैकिंग से और ये एक पाइलर इसकी क्वालिटी काफी अच्छी लग रही है ये एक हैमर जो की की आए थेंक स्टेललस स्टील का है ये एक नाइफ प्लास्टिक की बिल्ट क्वालिटी काफी अच्छी ये है एक रेंच ये 150 एमम रेंच है सिक्स इंच का और ये हैं इसके ये हैं ये हैं मेटल बिट सेट सो वन टू थी फोर फाइब ये फाइब है और ये है उड डिल बिट और ये हैं मैशनेरी डिल बिट और ये हैं इसका है मैगनेटिक होल्ड मुझे इसका नाम नहीं पता में वोल लिया और ये है इसका हैंडल जब आपको हैबी वाक करते हैं जब आपको वाल्स में डिल करना हो ये हैंडल को अटाज कर सकते हैं और ये हैं इसके साथ आती है ये सारी बिट्स जो कि आप इसके स्क्रूड्राइवर में अटाज कर सकते हैं एक मैं आपको अटाज करके दिखाता हूँ ये बढ़ियर से फिट हो रहा है इसमें तो ये हैं इसके कुछ स्क्रूड और ये बॉक्स कापी बढ़िया है इनको और मेल रखने के लिए अब आपको दिखाता हूँ इसको यूज कैसे करते हैं तो चलिए की डिल मशीन और ये है इसका वेरियेबल स्पीड स्विच और ये है तुमें फो वाड रिवर्स ब्वो इस्ट का सकते हैं अ ये है या है ये है ड्रिलिंग मोट्ट सeseलेक्टर अगर इसको आप इढर करते हैं ॡ की साइट तो इससे आप मेसइनुर कर सकते हैं और बाकी सारे कामों के लिए आपको इसको इधर रखना है और ये इसका नाम है चक और बाकी मैं आपको यूज़ करके दिखाता हूँ हम इस से इस फ्लाई में होल करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा पहले इसकी जो उट बीट है वो फिट कैसे करते हैं इसके साथ आपको मिलता है एक की जिसकी मदद से आप इसको इस बीट को इसके अंदर फिट कर सकते हैं इसको की की मदद से अच्छा से टाइट करना है यह टाइट हो गया है अब हम इससे ड्रिल करते हैं यह बहुत ही अच्छा से होल हो गया कुछ सेकेंड्स में इस मेटल में होल करके देखेंगे यह हमने एक हमारे पास पेंट का डबब बरा था तो पहले हम इसकी जो उट बीट है उसको निकालते हैं निकालने के लिए आपको इसको एंटी क्लॉक वाइज घुमाना है और यह भी निकल गया बहुत ही आसानी से अब हम इसको फिट करते हैं दूसरे बिट को और इसको हम की की मदब से दुबारा टाइट कर लेंगे तो चले हम यह आप देख सकते हैं यह बहुत ही अच्छे से कुछ सेकंड्स में ही इस मेटल के डब्बे को इसने होल कर दिया मैं एक और होल करके ट्राई करूँगा इसमें काफी क्लीन होल हुआ है अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें कुछ स्क्रू टाइट करके अब सुदा लें और नीचे जो हमारे पास स्लाई के तुकरे पर है उसमें हम कुछ स्क्रू टाइट करके देखेंगे यह कैसा वॉप करता है क्यूक्श किसमें रिवर्स फंक्सिन भी है तो इसमें इस से हम स्क्रू टाइट भी कर सकते सकते हैं और स्क्रूर से निकाल भी सकते हैं रिवर्स फंक्शन की मदद से इस स्क्रू को टाइट करेंगे पहले तो बस आप इसको शिक्स कर लें हैमर से यह देखें काप यह अच्छे से फिट हो गया यह स्क्रू टाइट हो गया है अब मैं इसको रिवर्स फंक्शन से इसको निकालूंगा इसको रिवर्स मोड में कर दिया हमने अब हम इसको निकाले गे यह देखें आप यह स्क्रू बहुत ही आसानी से निकल गया है I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो like, subscribe and share करना है ना भूले product link मैंने description box में डाल दिया है मिलते हैं अपने next video में thanks for watching our video goodbye, take care